न कोई ताकत, न कोई अदावत, और चाहे पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहे, तेरे बोल पर अंकुश नहीं डाल सकते। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। इन चेहरों पर गौर कीजिए दोस्तों। लाला रामदेव राजस्थान में खड़े होकर कहते हैं कि मुसलमान जो है नमाज पढ़ने के बाद हिंदू बेटियों को अगवा करता है, आतंकवाद करता है, कोई एक्शन नहीं। कल जंतर मंतर पर ये साधु हैं जिनका नाम हरि सिंह है, खुलेआम मुसलमानों और ईसाइयों के नरसंहार की बात कर रहे थे, कोई एक्शन नहीं। उल्टा जब एक डिजिटल प्लेटफॉर्म मॉलिटिक्स इस पर रिपोर्ट दिखाती है तो देखिए दिल्ली पुलिस ने उनके पत्रकार के खिलाफ एक्शन ले लिया और उन्हें चेतावनी जारी कर दी। आपके स्क्रीन पर धीरेन्द्र शास्त्री खुलेआम कहता है कि भाई इस देश में हिंदू राष्ट्र है, हिंदू राष्ट्र चलेगा, जो कि samvidhan के खिलाफ है। बार बार एक एक करके, चाहे नफरती न्यूज एंकर्स हों, नफरती बयान देते हैं, डिबेट करते हैं, मगर इन पर कोई एक्शन नहीं होता दोस्तों। अब सुप्रीम कोर्ट ने फटकार लगाई है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि यह देश धर्मनिरपेक्ष है, samvidhan के हिसाब से चलेगा और इस देश में नफरत की कोई जगह नहीं। मगर मेरी अपील मिलॉर्ड से, मेरी अपील सुप्रीम कोर्ट के सम्मानित जजों से, आप जो ये तमाम बातें कहते हैं, क्या इसका कोई फायदा है सर? आप ये बातें अदालत जैसे पावन मंदिरों से कहते जरूर हैं, जो सुनने में बहुत अच्छी लगती हैं, मगर जमीन पर चाहे दिल्ली पुलिस हो चाहे भाजपा सरकार, उसके बिल्कुल उलट कर रही है। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, जंतर मंतर पर खड़ा यह साधु खुलेआम मुसलमानों और ईसाइयों को मौत के घाट उतारने की बात कर रहा है, इस पर दिल्ली पुलिस कोई एक्शन नहीं लेती, मगर इसके नफरती बयान को दिखाने वाले पत्रकार नीरज झा को चेतावनी दी जाती है। क्यों? मैं यही तो सुप्रीम कोर्ट से सवाल पूछना चाहता हूं कि न्याय के नाम पर किस तरह का मजाक हो रहा है सर। मान लिया कि उस हरि सिंह की कोई पैठ नहीं, उस साधु की कोई पैठ नहीं, मगर रामदेव, रामदेव ऐसी बात क्यों करते हैं मुझे बताइए ना। धीरेन्द्र शास्त्री samvidhan के खिलाफ क्यों बात करते हैं? तमाम जो पत्रकार हैं वो लगातार नफरती कार्यक्रम क्यों करते हैं मिलॉर्ड्स, मैं आपसे समझना चाहता हूं। मैं आपको एक एक करके बतलाने वाला हूं दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा, बहुत अहम बातें कही और मैं उम्मीद करता हूं कि इस देश का जनमानस इस पर जो है अनुसरण करेगा, इस देश की सरकार, इस देश की पुलिस उस बात पर अनुसरण करेगी। आपके स्क्रीन पर सुप्रीम कोर्ट ने बढ़ते Hate Speech, नफरती बयान के मामले पर चिंता जताते हुए कहा है कि भारत जैसे धर्मनिरपेक्ष देश में मजहब के आधार पर नफरती अपराध की कोई गुंजाइश नहीं है, नफरती बयानों पर कोई समझौता नहीं हो सकता।
इसका समाधान तभी हो सकता है जब सरकार Hate Speech को एक समस्या के रूप में स्वीकार करे। उसने कहा, ऐसे नफरती अपराधों से अपने नागरिक को बचाना सरकार का सबसे जरूरी फर्ज है। गौर कीजिए इस पंक्ति पर। इसका समाधान तभी हो सकता है जब सरकार Hate Speech को एक समस्या के रूप में स्वीकार करे। दोस्तों, यह कितना बड़ा दुर्भाग्य है कि यह सरकार Hate Speech को समस्या ही नहीं मानती है। सुप्रीम कोर्ट की टिप्पणी एक करारा तमाचा है बीजेपी सरकार के मुंह पर, जो ये कह रही है कि आप इसे एक गंभीर समस्या स्वीकार करें। और बात यहां नहीं रुकती आपके स्क्रीन पर। सुप्रीम कोर्ट की इस बेंच ने कहा कि जब नफरती अपराधों के खिलाफ कार्रवाई नहीं होती तो उससे एक ऐसा माहौल बनता है जो बहुत खतरनाक होता है। इसलिए ऐसे नफरती अपराधों को हमें अपनी जिंदगी से जड़ से खत्म करना होगा। नफरती भाषणों पर कोई समझौता नहीं किया जा सकता। इसमें क्या कहा गया है कि एक ऐसा माहौल बनता है जो खतरनाक होता है। मुझे एक सवाल का जवाब दीजिए। पिछले कुछ दिनों से ये आंकड़े सामने उभर कर आ रहे हैं कि भारत के अंदर विदेशी निवेश धीरे-धीरे कम होता जा रहा है, फॉरेन इन्वेस्टमेंट कम हो रहा है। क्यों हो रहा है मुझे बताइए ना। जब विदेशी कंपनियां ये माहौल देख रही हैं जहां खाने के नाम पर, जहां बीफ खाने के आरोप में लोगों को मौत के घाट उतार दिया जाता है, तो मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं कि आखिर कोई इस देश में अपनी जान को जोखिम में क्यों डालेगा? हमारा वो देश है जहां बीफ के शक पर लोगों को मौत के घाट उतार दिया जाता है। ढेरों ऐसी मिसालें। सबसे बड़ी बात, हम ये ना भूलें कि मध्य पूर्व के देश, गल्फ के देश यानी खाड़ी के देश, ये तमाम मुस्लिम बाहुल देश हैं, ये तमाम मुस्लिम थियोक्रेटिक सोसाइटीज हैं। इन तमाम देशों में मुसलमान बसते हैं। भारत में क्या-क्या हो रहा है उसकी एक-एक पल की खबर उन तक पहुंचती है। और जब हमारे देश के अंदर मंत्री नफरती बयान देते हैं, तथाकथित योग गुरु नफरती बयान देते हैं, जब भारतीय जनता पार्टी की पूर्व प्रवक्ता हजरत मोहम्मद साहब के बारे में आपत्तिजनक बयान देती हैं, तो इसका क्या संदेश जाता है बताइए। इसलिए सुप्रीम कोर्ट कह रहा है कि इससे कैसा माहौल बनता है जिससे लोगों को नुकसान होता है। और चलिए धंधे की बात छोड़ दीजिए, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं जो हर बार मैं अपने कार्यक्रमों में कहता हूं। दोस्तों, मुझे एक सवाल का जवाब दीजिए कि जब इस देश के अंदर नफरती माहौल होगा, जब आप प्राइम टाइम में नफरती डिबेट्स देखेंगे अपने ड्राइंग रूम में बैठ के, तो आपके घर के अंदर कैसा माहौल बनेगा बताइए।
और सबसे बड़ी बात, आप अपने मासूम बच्चों को क्या शिक्षा दे रहे हैं? क्योंकि सीधी और सरल सी बात है दोस्तों, हिंदू को 2014 से पहले नहीं भड़काया जाता था। 2014 से पहले हिंदू कभी खतरे में नहीं था। हिंदू हृदय सम्राट के प्रधानमंत्री बनने के बाद हिंदू खतरे में आ जाता है। क्यों बताइए? ये सवाल है दोस्तों और इनका जवाब दिया जाना बहुत जरूरी है। दोस्तों, चूंकि ये मामला जो सुप्रीम कोर्ट में उठा है वो उत्तर प्रदेश से जुड़ा है, मैं आपको बतलाना चाहूंगा सुप्रीम कोर्ट ने कड़ी फटकार लगाई उत्तर प्रदेश सरकार को। खबर क्या है पढ़ के सुनाना चाहता हूं। उत्तर प्रदेश सरकार को फटकार, इन दिनों नफरत फैलाने वाले भाषणों को लेकर आम सहमति बन रही है, लेकिन भारत जैसे सेक्युलर देश में मजहब के नाम पर ऐसे नफरती अपराधों की कोई गुंजाइश नहीं है। अदालत ने कहा, अगर कोई शख्स पुलिस के पास आकर कहता है कि मैंने टोपी पहन रखी थी, मेरी दाढ़ी खींची गई और मजहब के नाम पर गाली दी गई और फिर भी कोई शिकायत दर्ज नहीं की जाती, तो यह एक समस्या है। होता यही है ना दोस्तों कि जब कोई माइनॉरिटी का व्यक्ति जो है वो जाता है अपनी शिकायत लेकर, तो पुलिस ही वो शिकायत दर्ज नहीं करती। और कई बार तो ऐसा माहौल हुआ है जहां पुलिस ने ही शिकायतकर्ता पर अपराध किया है, ज्यादती की है, जुल्म किया है। ऐसी ढेरों मिसालें सामने उभर कर आती हैं और इत्तेफाकन ये तमाम मिसालें जो हैं वो बीजेपी शासित प्रदेशों में उभर कर आती हैं। क्या हम इन तमाम बातों से मुंह फेर सकते हैं? क्या हम इस बात को कालीन के नीचे खिसका सकते हैं? सुप्रीम कोर्ट ने भी तो यही कहा आपके स्क्रीन पर, नफरती अपराध को कालीन के नीचे नहीं दबाया जा सकता। सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है दोस्तों? क्या आप इस बात को नहीं मानेंगे कि नफरत एक अपराध है? आप इसे कालीन के नीचे नहीं दबा सकते। हम कुछ भी आपके खिलाफ नहीं कह रहे हैं, हम लोग सिर्फ अपना दर्द बयां कर रहे हैं। और यह बात किसी और ने नहीं, जस्टिस के एम जोसेफ ने कल सुप्रीम कोर्ट में कही है। और सबसे बड़ी बात, सुप्रीम कोर्ट यह नसीहत दे रही है कि हम सब इंसान हैं, चाहे हम किसी भी धर्म के हो, हम इंसान हैं। और सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है उसके एक एक शब्द पर आपको गौर करना पड़ेगा आपके स्क्रीन पर। आप माइनॉरिटी हो या मेजॉरिटी, यानी आप अल्पसंख्यक हो या बहुसंख्यक, कुछ बातें मनुष्य के अंदर होती हैं। आप एक परिवार में पैदा हुए और उसी में पले बढ़े हैं। हमारे पास अपना धर्म चुनने का कोई विकल्प नहीं है, लेकिन हम एक सेक्युलर राष्ट्र तो हैं ही। यह हमारे देश की सुंदरता, महानता है। हमें इसे समझना होगा। जी हां, जब आप किसी दाढ़ी वाले व्यक्ति पर या जिस व्यक्ति ने क्रॉस पहना है उस पर ज्यादती करते हैं, तो मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं, आप उसके धर्म के खिलाफ अपनी नफरत जाहिर कर रहे हैं, तो सुप्रीम कोर्ट यही तो कह रहा है कि अगर मैं आपके उस नफरती पहलू को भी समझने का प्रयास करूं तो जो व्यक्ति जिस धर्म का अनुसरण कर रहा है उस धर्म को चुनने की भी तो उसको आजादी नहीं मिली ना, क्योंकि धर्म अनलेस आपको परिवर्तित किया हो, अनलेस आपका धर्मांतरण हुआ हो, जो धर्म है आप उसके साथ ही पैदा होते हैं। और हर धर्म की अपनी विशेषताएं होती हैं, हर धर्म का अपना एक चलन होता है। इस सेक्युलर राष्ट्र की खूबसूरत बात यह है कि चाहे जो भी धर्म हो आपका, उसे पालन करना आपका अधिकार है और कोई आपसे वो बात नहीं छीन सकता। आज मैं आपको एक बहुत अहम बात बताने वाला हूं दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा। कई बार जब कुछ हिंदू कुछ मुसलमानों पर अत्याचार करते हैं या इस्लाम के बारे में अनाप शनाप बातें कहते हैं, तो वो कहते हैं कि देखिए इस्लाम में तो बहुत कट्टरता है, मध्य पूर्व में देखिए, अफगानिस्तान में देखिए, वहां देखिए किस तरह की कट्टरता है, आप उनके बारे में क्यों कुछ नहीं बोलते? आपको आभास है आप क्या कह रहे हैं? जब आप ये कहते हैं तो कहीं ना कहीं आप हिंदू धर्म को भी वैसा ही कट्टर बनाना चाहते हैं, यानी कि जिस चीज से आप नफरत करते हैं आप अपने धर्म को भी वैसा ही बना रहे हैं। बताइए ना, आप क्या कहते हैं कि भाई वो धर्म भी तो कट्टर हैं, उस कट्टर धर्म के बारे में कुछ कहो। यानी कि आप जो ज्यादतियां करते हैं, आप जो अपराध करते हैं, उसे आप जायज कैसे ठहराते हैं? दूसरे धर्म की कट्टरता की तरफ उंगली उठाकर, यानी कि आप भी वही बन जाना चाहते हैं। जिस चीज से आप नफरत करते हैं आप वही बनते जा रहे हैं। सोचिएगा मेरी इस बात पर, ध्यान से सोचिएगा कि आप उस नफरत के चलते, या सरल शब्दों में कहा जाए उस राजनीति के चलते क्या बनते जा रहे हैं। क्योंकि उस पॉलिटिकल पार्टी को आपके वोट्स हासिल करने हैं, उसका आपकी आत्मा की शुद्धता के साथ कोई लेना देना नहीं है। वो आपके अंदर इतनी नफरत भर देंगे, इतनी नफरत भर देंगे कि एक वक्त आएगा कि इसी नफरत में आपका दम घुटने लगेगा, मगर तब तक बहुत देर हो जाएगी। आप में और ईरान में या अफगानिस्तान में पलने वाले वो तालिबानी, या मध्य पूर्व में जो कट्टर इस्लाम का अनुसरण करने वाले लोग, उनमें और आप में कोई फर्क नहीं रह जाएगा। फिर सोचिएगा आपकी क्या हालत होगी। वो कौन सी कहावत है? धोबी के कुत्ते ना घर के ना घाट के, ना खुदा ही मिला ना विसाले सनम, ना इधर के रहे ना उधर के हम।
एक बहुत ही खूबसूरत धर्म है हमारा हिंदू धर्म, जो सर्वधर्म समभाव में विश्वास करता है, वसुधैव कुटुंब वसुधैव कुटुंबकम में विश्वास करता है। और आप में से कुछ लोग, कुछ कट्टर लोग उस सबको खत्म कर देना चाहते हैं। और सबसे बड़ी बात, आप मेरे samvidhan की तौहीन कर रहे हैं सिर्फ उस नफरत के चलते। मेरे एक एक शब्द पर गौर कीजिएगा। नमस्कार।